अब आप लोग देख रहे होंगे ये मैंने लोहे की कढ़ाई पे क्या बनाया, वही रोज़ की रेमेडी नहीं, इसमें कुछ मैंने खास ऐसी चीज़ ऐड की है जिससे कि आप जो दंग रह जाएंगे, आपके बाल जो नेचुरल काले हो जाएंगे, वो भी सिर्फ 3 बूंदों से। ना ना ना, आप ये मत सोचिए कि मैंने कोई नारियल तेल ऐड किया है, बिल्कुल नहीं। इसके अंदर कुछ ऐसी खास इंग्रेडिएंट ऐड किया है जिससे कि आपके बाल काले हो जाएंगे। तो देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना स्किप किए हुए। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को आज की वीडियो अच्छी लगने वाली है। चलिए स्टार्ट करते हैं। Hi everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब भी ठीक ही होंगे। आज जो मैं रेमेडी शेयर करने वाली, वैसे काफ़ी लोगों ने गैस कर ही लिया होगा कि आज की जो रेमेडी है सफ़ेद बालों को हम काला कैसे कर सकते हैं, बालों को काला करने का तरीका। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पर हाँ, आज जो मैं जो नुस्खा यूज़ करने वाली उसमें बहुत ही एक यूनिक चीज़ ऐड करने वाली। अब तक आपको किसी भी वीडियो में, किसी भी जो चैनल पर आपको ये नहीं बताया होगा। और इस वीडियो को जो है शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा, तभी आप लोगों को जो ये वीडियो यूज़फुल होने वाली है। बस इसमें सिर्फ 2 से 3 बूंदें आपको ऐसी चीज़ ऐड करनी होगी जिससे कि आपके बाल जो नेचुरल तरीके से काले होंगे, बाल सिल्की एंड सॉफ्ट भी होंगे और बाल आपको कई दिनों तक धोने भी नहीं पड़ेंगे। स्पेशली विंटर्स में। विंटर्स में क्या होता है, बाल बड़े चिपचिप हो जाते हैं, टोपी लगाते हैं, कैप लगाते हैं, तो हमारे बाल क्या होता है बहुत ज़्यादा रफ हो जाते हैं, उनमें जो है सिलवटें सी पड़ने लग जाती है, डिज़ाइन सा बनना शुरू हो जाता है। ऐसा कुछ नहीं होगा। जब भी आप कोई रेमेडी यूज़ करेंगे अब तो उसके बाद देखेंगे, आप जब बालों को वॉश करेंगे तब देखेंगे कि आपके बालों में कितनी ज़्यादा ग्रोथ तो अच्छी हो चुकी है, वॉल्यूम भी अच्छा हो चुका है बालों में, मगर सिल्कीनेस और बालों को छूने में जो है बहुत ज़्यादा अच्छा फील सा होने लग जाएगा। बस इसी तरीके से आपको इस वीडियो को पूरा वॉच करना होगा। तो चलिए फ्रेंड, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और हाँ, अगर ये वीडियो किसी भी एंगल में अच्छी लग जाए तो प्लीज़ जाते जाते लाइक ज़रूर कीजिएगा, कंजूसी मत कीजिएगा। जब भी आपको ये पूरी वीडियो देख ले तो आपको किसी भी एंगल में अच्छी लग जाए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर कर सकते हैं अपने फैमिली फ्रेंड के साथ, व्हाट्सएप पे, ट्विटर पे, फेसबुक पे। आजकल सभी लोग एक्टिव रहते हैं, अब सभी के हाथों में मोबाइल, लैपटॉप और टैबलेट होता है, तो आप जाके जो है इसको शेयर कर सकते हैं। इसी तरीके से आप लोग हमें जो है सपोर्ट कर सकते हैं, अपना प्यार बनाए रखिएगा। और तहे दिल से शुक्रिया करना चाहूँगी जो आप लोगों ने मुझे यहाँ तक पहुँचाया, आप लोगों की बदौलत हम लोग यहाँ पर है। और हाँ, साथ के साथ सब्सक्राइब कर सकते हैं। नीचे रेड कलर का बटन है, इसी तरीके का कुछ रेड कलर का होगा, वो ग्रे हो जाएगा, आपको बस उसको प्रेस करना है और मेरी वीडियो जो आप लोगों को हर बार जब देखेंगे हर बार नई मिलेगी और अच्छी से अच्छी यूनिक तरीके से मिलेगी। और वीडियो अच्छी लग जाए तो प्लीज़ इसे जाते जाते लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देर किए हुए। और हाँ, इसमें कुछ खास चीज़ ऐड करने वाली वो ज़रूर देखिएगा। Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब भी ठीक ही होंगे। तो देखिए, आज जो रेमेडी शुरू होने वाली, वैसे काफ़ी लोगों ने टाइटल हमने देखिए गेस कर ही लिया होगा, फिर भी मैं बताना चाहूँगी कि कैसे हम अपने इंस्टेंट अपने सफ़ेद बालों को काला कर सकते हैं, वो भी घरेलू तरीके से। ना आपको कोई मेहंदी लगानी पड़ेगी, ना कोई डाई यूज़ करनी पड़ेगी, जिससे कि आपके बालों को कोई नुकसान हो, हार्म हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, मैंने यहाँ पर जो सबसे पहले एक लोहे की कढ़ाई लिया। अब आप देख सकते हैं इस तरीके की आयरन की एक कढ़ाई होगी और हमें सारे इंग्रेडिएंट जो इसके अंदर ऐड करने होंगे, जिससे कि हमारे जो बालों को आयरन तो मिलेगा, साथ के साथ इसमें जो है हम चीज़ें जो ऐड करेंगे उससे हमारे बाल काले होने शुरू हो जाएंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ जो लेने वाली हूँ एलोवेरा लीव्स पाउडर, देख सकते हैं।
एलोवेरा लीफ पाउडर इसलिए लिया जाता है कि इसमें विटामिन ई बहुत ज़्यादा अच्छी मात्रा में होता है, जिससे कि हम अपने सफ़ेद बालों को मिनटों में काला कर सकते हैं। और याद रखिएगा, यहाँ जो मैं थोड़ा सा हाफ क्वांटिटी के बराबर ही मैं इसमें जो है इसका जो है ले रही हूँ। तो आप लोग क्या कर सकते हैं, अगर आपके बाल ज़्यादा बड़े हैं, घने हैं, काले सफ़ेद है, तो ज़्यादा बालों के लिए तो आप इसकी जो है 1 से 2 चम्मच जो है क्वांटिटी को ले सकते हैं। और इसके साथ ही साथ मैं जो ले लूँगी indigo powder. indigo powder क्या होता है कि वैसे तो खाली अगर indigo powder को लगाया जाता है तो उससे क्या होता है कि हमारे बाल बहुत ज़्यादा ड्राई होने के चांसेस होते हैं, बहुत ज़्यादा रफ होने के चांसेस होते हैं। बट यहाँ पर जो है मैं जिन चीज़ एडों को इनके साथ जो ऐड करूँगी उससे हमारे बाल ड्राई ना होके हमारे बालों को नेचुरल काला करेगा, वो भी बिल्कुल घर के तरीके से। यहाँ मैंने जो एलोवेरा लीफ पाउडर के साथ indigo powder भी ऐड कर दिया है। और देखिए साथ के साथ हम इसके अंदर एक खास चीज़ जो ऐड करेंगे वो मैं आपको जो है एंड में बताऊंगी। इस वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, पूरा देखिएगा, फुल वॉच कीजिएगा। देखिए इसमें जो है विटामिन सी का बड़ा अच्छा स्रोत है जो मैं लेने वाली हूँ, काफ़ी लोग समझ ही गए होंगे, वो है लेमन पील पाउडर। अगर आप लोगों के पास नींबू, दही जैसे ये चीज़ें नहीं हो, और वैसे मिलाना भी नहीं चाहिए दही के अलावा, क्योंकि नींबू जो है और ज़्यादा हमारे बालों को बहुत ज़्यादा वाइट कर देता है, इसलिए हम लोग जो यहाँ पर इसकी जगह जो है इस इंग्रेडिएंट को लेंगे, लेमन पील पाउडर को, देख सकते हैं। और सबकी क्वांटिटी को मैं सेम ले रही हूँ, हाफ स्पून के बराबर ही। और अगर आप लोगों के बाल ज़्यादा मतलब मीन्स ज़्यादा बाल सफ़ेद है, पूरे बड़े बालों में लगाना है, तो आप इसकी चम्मच जो है 2 चम्मच के बराबर आप ले सकते हैं। और इन सबको ऐड करने के बाद जो है एक चीज़ और ऐड करूँगी इसके अंदर, आप चाहे नारियल तेल ऐड कीजिएगा, ये देखिए नारियल तेल ऐड कर सकते हैं, नहीं तो आप क्या है इसकी जगह जो है फिगारो का जो है ऑलिव ऑयल, कोई सा भी ऑलिव ऑयल यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा मैं जूम करके दिखा दूँ, ये देख सकते हैं, ये यहाँ पर लिखा है ऑलिव ऑयल। इस तरीके का ऑलिव ऑयल हमें इसके अंदर ऐड करना होगा, जिससे कि हमारे बाल जो है नेचुरल तरीके से काले हो जाए। आप इसके अंदर नारियल तेल को भी ऐड कर सकते हैं, हमें सिर्फ 1 चम्मच के बराबर लेना होगा, ये देख सकते हैं आप। आप इसके अंदर नारियल तेल को भी ऐड कर सकते हैं, बिना नारियल तेल के भी आप अपने सफ़ेद बालों को काला कर सकते हैं और अपने बालों को सिल्क एंड सॉफ्ट कर सकते हैं। तो इन सब में ऐड करने के साथ साथ मैं इसमें थोड़ा सा जो है काला कत्था ऐड करूँगी। काला कत्था भी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ, ये देख सकते हैं इस तरीके का मैंने काला कत्था लिया है। और ये जो है ज़्यादातर आपको अमेज़न फ्लिपकार्ट में मिल जाएगा और ये आपको साबुत में मिलेगा। इसको आपको मिक्सी में ग्राइंड करना होगा, हल्का सा जो है इसको अच्छा सा रोस्ट कर लीजिएगा किसी आयरन की कढ़ाई में। तो मैं यहाँ जो काला कत्था ले रही हूँ। अब देखिए काला कत्था लेने के साथ साथ अब मैं इसके अंदर जो मेन इंग्रेडिएंट ऐड करने वाली हूँ वो है हेयर सीरम। हेयर सीरम इस तरीके का मेरे पास है, आप कोई सा भी हेयर सीरम ले सकते हैं। तो मैं यहाँ जो है इस तरीके का जो है 2 से 3 बूंदे मैं ले रही हूँ, ये इसके अंदर ऐड करना होगा।
और आप हो सके तो इसके अंदर जो पानी ऐड करेंगे हल्का सा गुनगुना पानी ही ऐड करिएगा और इसको जो है 10 से 12 मिनट के लिए इसी कढ़ाई में रहने दीजिएगा। उसके बाद ही आप then अपने हेयर के पे लगाएंगे। तो देखिए मैंने इनको जो अच्छे से पहले मैं मिक्स कर लूँगी। इन सभी को मिक्स करने के बाद ही आप इसके अंदर ज़रूर ऐड किए। हाँ याद रखिए कोई सा भी हेयर सीरम अगर आपके पास है उसके 2 से 3 बूंदे ऐड ज़रूर कीजिएगा। देखिए अब मैं इसके अंदर थोड़ा थोड़ा करके जो है इसके अंदर पानी ऐड करूँगी मैं। ये देखिए 1 से 2 चम्मच जो काफ़ी रहेगा। अब चलिए मैं इस इंग्रेडिएंट को जो अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। ये मैं आपको सिर्फ एग्जांपल के तौर पे थोड़ा सा इंग्रेडिएंट में ऐड कर रही हूँ। और इसी तरीके से आप जैसे अपने पूरे बालों के लिए 2 से 3 चम्मच ज़्यादा भी ले सकते हैं, पर याद रखिएगा हेयर सीरम की मात्रा आपको 2 से 3 या 3 से 4 ही बूंदें लीजिएगा, उससे ज़्यादा बिल्कुल मत लीजिएगा। और अगर आपको लगता है कि इसमें मेहंदी ऐड करना चाहते हैं, पर आपको पता है मेहंदी सिर्फ वो जो है हमारे बालों को सफ़ेद की जगह जो है लाल कर देगा, ऑरेंज कर देगा, हो सके तो इसे स्किप कर दीजिएगा, बिल्कुल भी ऐड मत करिएगा। और देखिए आप जो है छुटकारा पा सकेंगे अपने जो है डाई से, मेहंदी से और पार्लर में बार बार जाने के छुटकारा से। काफ़ी लोगों को जैसे सफ़ेद बाल होते हैं तो वो हफ्ते में या 2 हफ्ते में ज़रूर डाई करते हैं या पार्लर ज़रूर जाते हैं, तो उन्हें पास टाइम हो ना हो तब भी उनको लगता है मजबूरी में जाना पड़ेगा। तो आप लोग जो है अपने जो है केमिकल से उससे बच सकते हैं। आप अपने सफ़ेद बालों को घर पर बैठे काला कर सकते हैं। ये देखिए मैंने इसके अंदर मिक्स कर दिया। इसको जो है आप क्या कीजिएगा, फैला के रखिएगा, बिल्कुल ऐसे गाढ़ ऐसे करके गाढ़ा गाढ़ा करके ना रखिएगा, इसको जो ऐसे फैला के रखिएगा जिससे कि जो है लोहे की मात्रा जो आयरन है वो हमारे बालों में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो देखिए इसमें करने के बाद ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो हम इसको जो है जब भी हम इसको लगाएंगे तब देख सकते हैं, थोड़ा जूम करके दिखा दो, ये काफ़ी अच्छा कलर आने लग गया अभी से ही। ये देख सकते हैं इस तरीके का ये जो मिश्रण हमारा बनके तैयार हो गया है। बस आपको काली कढ़ाई में याद रखना है, काली कढ़ाई और हेयर सीरम की 2 से 3 बूंदें ज़रूर ऐड कीजिएगा, तभी आप लोगों को जो बेटर रिजल्ट मिलेगा। ये बिल्कुल नया नुस्खा है, आप एक बार ट्राई करेंगे तो देखिए रिजल्ट आपके सामने होगा। तो यहाँ मैंने इसको इसके अंदर ऐड कर दिया है। आप इसकी जगह जैसे मैंने अभी आप लोगों के साथ जो शेयर किया कि आप ऑलिव ऑयल और नारियल तेल दोनों को चीज़ों को ऐड कर सकते हैं। देखिए एक सेकेंड, ये देख सकते हैं आप नारियल तेल और ऑलिव ऑयल दोनों को मैं इसे जो भी आपको बेटर लगता है वो यूज़ कर लीजिएगा, बट हो सके तो दोनों को एक साथ मत करिएगा। और जैसे मैंने यहाँ पर नारियल तेल को भी ऐड कर सकती थी, बट मैंने नहीं किया। यहाँ मैंने जो है ऑलिव ऑयल को ही लिया। किसी भी एक चीज़ को लेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। ये देख सकते हैं इस तरीके का। और ये ऑलिव ऑयल ज़्यादा महंगा नहीं आता है, छोटी सी बॉटल है, काफ़ी ज़्यादा काम करेगी आपके। और इसका जो है लिंक अगर मेरे पास डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा तो मैं दे दूँगी। काफ़ी अच्छी क्वान्टिटी में है, ये 150 के आसपास की है और इसकी ml जो है 100 ml की बॉटल है और ये काफ़ी अच्छे क्वांटिटी में आपको पता है ये हमारे फेस के लिए, हमारे बॉडी के लिए, हमारे हेयर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो इस तरीके से हमारा ये ऑलिव ऑयल इसके अंदर ऐड कर लीजिएगा। और देख सकते हैं अब ये बन के हमारी तैयार हो चुकी है।
I hope आप लोगों को आज की वीडियो यूज़फुल लगी होगी, हेल्पफुल लगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ जाते जाते क्या कीजिएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कर सकते हैं और इसको साथ के साथ अगर फर्स्ट टाइम वीडियो को वॉच करें तो सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। और हाँ, अपना सपोर्ट इसी तरीके से बनाए रखिएगा। Bye bye, take care. देखा आपने, ये रेमेडी बनाना तो बहुत आसान था। इस तरीके से बनाने से के बाद जो है आप लोगों के साथ जो मैं शेयर कर रही हूँ, बस इसको क्या करना है, लोहे की एक कढ़ाई में आपको बनाना होगा। लोहे की कढ़ाई में जो है जितनी मैंने आपको बताया उसी क्वांटिटी में आपको इसको बना के जो अपने बालों पर लगाना होगा। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को आज की रेमेडी यूज़फुल भी लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी। और आप मैंने जो इसके अंदर जो खास चीज़ ऐड की, हो सकता है आप लोगों ने अच्छे से वीडियो देख ली होगी। अगर नहीं देखी हो तो प्लीज़ इसे स्किप मत कीजिएगा, पूरा फुल वॉच कीजिएगा, तभी आप लोगों को ये बेटर रिजल्ट मिलने वाला है। क्योंकि काफ़ी लोग जो है लगा के कहते हैं कि मैम हमारा रिजल्ट नहीं मिला, क्योंकि काफ़ी लोग जो है काफ़ी चीज़ें जो है स्किप कर देते, जिससे कि हमारे बाल जो है काले नहीं हो पाते। देख सकते हैं इस तरीके से ये रेमेडी बन के तैयार होगी। आपको बहुत सारा झंझट नहीं करना पड़ेगा। इसमें थोड़ा सा और गुनगुना पानी ऐड कर सकते हैं। और याद रखिए, कोई एक लोहे की कढ़ाई, जिसे आयरन की कढ़ाई कहते हैं, वो हमारे बालों के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है और हमारे मेलानिन की कमी को पूरा करता है। बस इसी तरीके से आपको एक लोहे की कढ़ाई एक छोटी सी ले ली। मैंने भी अपनी एक रेमेडी के लिए एक छोटी सी कढ़ाई स्पेशली ले ली है, खाने की अलग होती है, और इसलिए मैंने ये चीज़ में रेमेडी की बनाने के लिए आप लोग साथ जो शेयर करती हूँ, ये बालों के लिए ले रखी है। काफ़ी लोग जो आयरन की कढ़ाई मेहंदी लगाने में यूज़ करते हैं और चीज़ें यूज़ करते हैं, बट ये इंग्रेडिएंट जो है नेचुरल है, ऑर्गेनिक है। जितने भी मैंने आप लोग साथ शेयर किया, इससे आपके बाल जो नेचुरल तरीके से काले होने शुरू हो जाएंगे। तो चलिए फ्रेंड, उम्मीद करते हैं आप लोगों को आज की वीडियो अच्छी लगी होगी, यूज़फुल लगी। अगर अच्छी लगी तो क्या करना है, लाइक शेयर सब्सक्राइब। इसी तरीके से अपना सपोर्ट और प्यार बनाए रखिएगा। बाय बाय, टेक केयर, और फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। Bye bye, take care.